हेलो फ्रेंड़्स मैं हूं शहबाद, आप देखरें you.Mr. क्रोब, तो आज को इस वीडियो में आपको देखाने वाला हूं, गेम लुब को अब किस तरिके से completely आनिस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि अगर complete ली आहम नहीं होगा तो मैं इसको open file location आपको दिखा देता हूँ तो मेरा ये अभी d drive में install है ओके तो मेरे को इसको uninstall करना है तो मैं चला जाता हूँ अभी control panel में uninstall program ये रहा game loop इसको मैं uninstall कर देता हूँ ओके uninstall अच्छा मैं यहाँ पर कुछ भी एक reason देखे इसको uninstall कर देता हूँ ओके तो ये मेरा uninstall complete हो चुका almost 95% okay see you भाग जाओ यहाँ से तो यहाँ पे यह game loop चला गया यहाँ से तो इसका यह जो यहाँ पे file था यह भी चला गया आप चले जाते हैं ज़रा c drive में ओके तो अगर आपका c drive में install होता तो अब को program file में या तो फिर यहाँ यह program file में कहें भी मिल जाता आपको ठीक है तो यहाँ पर कुछ फाइल नहीं है इसका ओके टी टेंसेंड भी नहीं है game loop यहाँ पर भी नहीं है ओके तो मैं इसको जड़ा अन हाइड करता हूं यहाँ चले जाते हैं लोग program data में वह को के तो यहां 10 cent का file है 10 cent का तो इसको हम लोग delete कर देते हैं चैशब ओके तो लोग इसको बाद में delete करते हैं पहले अगबर यहां user में आ जाते हैं Oke यहां app data यहां local tenant यह रहा कि इसको यहां से delete कर देते पहले ओके फिर से अपड़ाटा रोमिंग में यह टेंसेंट इसको भी यहां से डिलीट कर देते हैं ओके ओके रिजिस्ट्री हम लोगों क्लीन करना पर एगा और इजी रेजिस्ट्री एजिट ओके तो यहां पर आ जाहिए कि यहां आने के बाद आपको सिंपल को टेंसेंड का जो फाइल है उसको डून लेना यहां से इसमें नहीं है ओके यूजर में यहां भी नहीं है करेंट सब्टोर सिस्टेम ओके यहां देख लेते हैं मेकानिजम मेशिन यूजर सब्टोर यह रहा ठीक है करेंट यूजर सब्टोर टेंसेंड तो हम लोग टेंसे पहले डिलीट कर देता हूं ओके रेजिस्ट्री डिलीट डन अमनों कुछ टेंप फाइल होता है इसका इसको कर देते हैं परसेंट टेंब देगे ओके इसको डिलीट आपके ट्राइगें इसको कर देते हैं इसकी जो डिलीट होएंगा होएंगा डिलीट हो जाना तो चाहिए तो देते हैं ओके तो PC को सिमपल से एक बार हम लोकर देंगे Restart करने के बास जो फाइल हमारा डिलीट नहीं हो रहा था सी डृड ड्राइब میں तो चले पार इसको डिलीट कर देते हैं लोग प्रोग्राम डाटा ऑके रहॉर टेंसेंट को डिलीट कर देते हैं लोग ऑके तो completely सबकुछ हमने डिलीट कर दिया तो इस तरीके से आप मतलब game loop kop completely uninstall कर सकते तो I hope आप उन को ये विडियो पसंदाए होगा पसंदाए तो मेरे NATO przypad अई औहाई को subscribe कर दीए like करوقनू थेंकर वाचिंग